नमस्कार भाइयों, मैं आपका दोस्त mohit pareek और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल bikaner birds information। आपको जो सामने पिंजरा दिखाई दे रहा है, जिसमें मैंने lovebirds छोड़ रखे हैं और इसमें मैंने 11 पीस lovebirds छोड़ रखे हैं, जिसमें से पाँच जोड़े लगे हुए हैं। और जो है वो मैंने आपको ब्रीडिंग प्रोग्रेस भी दिखाई थी, जिसमें से चार जोड़ों ने अंडे भी दे दिए, हो सकता है पांचवें ने भी दे दिए। और इस पे जितने भी मैंने पहले video बनाए हैं इस पिंजरे पे, तो उन सभी के कमेंट में मैं जब जाता हूँ तो कमेंट बॉक्स में मुझे ज़्यादातर कमेंट मिलते हैं कि मोहित भाई इस पिंजरे को बनाने में कितना खर्च आया, इसका जो साइज़ है वो क्या है, और इसे बनाने में कौन-कौन से मटेरियल का आपने यूज़ किया और आपने इसे कहाँ से बनवाया, और इसमें क्या हम बजीज, लव बर्ड, कॉकटेल, फिंच या कोई दूसरे परिंदे रख सकते हैं क्या, और अगर रख सकते हैं तो कितने जोड़े इसमें रख सकते हैं और कितने जोड़े इसमें ब्रीड कर सकते हैं, तो वही बताने वाला हूं। तो अगर आप आज के इस video को पूरा देखते हैं तो इस पिंजरे के बारे में आपको पूरी जानकारी होगी। इस दौरान मुझे काफ़ी भाइयों ने पर्सनल पे मैसेज किया कि मोहित भाई हम ऐसा पिंजरा बनाना चाहते हैं या हम ऐसा पिंजरा बनवाना चाहते हैं, तो हम कहाँ से बनवाएं, किस तरीके से बनवाएं, कितना खर्च आया, क्या साइज़ है और कौन-कौन सा मटेरियल यूज़ हुआ है। और अगर आप इस तरीके का पिंजरा बनाते हैं तो इससे आपको ये फ़ायदा होगा, आप इसे उठा के एक जगह से दूसरे जगह रख सकते हैं और जो स्थायी कॉलोनी होती है वो आप जो है एक जगह फिक्स ही रख सकते हैं, उसे जो है हिला नहीं सकते। और कुछ जगह ऐसी होती है, कुछ अपने भाई सोसाइटी वगैरह में रहते हैं तो वो जो है वो स्थायी कॉलोनी नहीं बना सकते, तो उन्हें जो है वो लकड़ी का पिंजरा बनवाना होता है। तो आपके लिए सबसे बेस्ट है, अगर आप इस तरीके की जगह पे रहते हैं, आपको जो है वो स्थायी कॉलोनी बनाने की परमिशन नहीं है, तो अगर आप आज के इस video को पूरा देख लेते हैं तो अगर आप इस पिंजरे को बनवाना चाहते हैं तो आप जो है अच्छी तरीके से ऐसा ही पिंजरा बनवा सकते हैं। तो चलते हैं video की तरफ। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। इससे आपको ये फ़ायदा होगा, आप चैनल के सदस्य भी बन जाएंगे और जब भी मैं कोई नया video अपलोड करूंगा तो उसकी नोटिफिकेशन आपके मोबाइल फ़ोन तक आ जाएगी। सबसे पहले तो इस पिंजरे के साइज़ की बात करेंगे कि इस पिंजरे का जो साइज़ है वो कितना है। इसकी जो लंबाई है वो पाँच फीट है और इसकी जो ऊंचाई है वो जो है वो साढ़े तीन फीट है और जो चौड़ाई है वो भी साढ़े तीन फीट है। और आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से साइज छोटा या बड़ा आप करवा सकते हैं और इसी लुक में आप जो है पिंजरा बनवा सकते हैं। इसके अलावा अगर बात की जाए कि इसमें कौन-कौन से आप बर्ड रख सकते हैं और कितने जोड़े आप इसमें रख सकते हैं ताकि वो ब्रीड कर सके। अगर आप ब्रीड के उद्देश्य से अगर बर्ड रखते हैं तो किसी पिंजरे में आप या कॉलोनी में आप उतने ही बर्ड रख सकते हैं जितनी उसमें मटकियां लगती है या ब्रीडिंग बॉक्स लगते हैं। अब इस पिंजरे में अगर बजीज की बात की जाए तो बजीज के लिए इसमें बारह से जो है वो पंद्रह मटकियां लग सकती है, तो इसमें बारह से पंद्रह जोड़े आराम से ब्रीडिंग कर सकते हैं। और अगर लव बर्ड की बात की जाए तो आप सामने देख सकते हैं मैंने पांच मटकियां लगा रखी है, तो इसमें जो है छः सात मटकियां भी आप लगा सकते हैं। और इसके अलावा अगर कॉकटेल की बात की जाए तो इसमें आप दो से तीन जोड़े जो है वो कॉकटेल आसानी से रख सकते हैं।
और अगर फिंच की बात की जाए तो फिंच आप जो है इसमें पंद्रह जोड़ी भी रख सकते हैं, बारह जोड़ी भी रख सकते हैं, क्योंकि फिंच की जो मटकी होती है या जो बॉक्स होता है वो बजीज की मटकी या बॉक्स से छोटा होता है। और कुछ भाई तो जो है जो मटकी बजीज को देते हैं वही फिंच को दे देते हैं। तो उस हिसाब से जो है आप जितने बजीज रख सकते हैं उतनी भी फिंच रख सकते हैं। और अगर इसकी मटेरियल की बात की जाए या पहले बात करते हैं कि इसे मैंने जो है किस तरीके से बनवाया और कहाँ से बनवाया। ये मैंने कारपेंटर से बनवाया जो कि अपना दोस्त है। और जब उन्होंने जो है मटेरियल यूज़ किया तो मैं जो है पास में ही था, मुझे पता है कौन कौन सा इसमें मटेरियल यूज़ हुआ तो वो आपको बताता हूँ। सबसे पहले है जो लकड़ी की फट्टियाँ हैं दो इंच मोटी, जिससे इसका ढांचा कंप्लीट हुआ है और बीच के सपोर्ट लगे हैं। तो ये दो इंच मोटी है दोनों तरफ से। तो ये जो है वो फट्टियाँ लगी हुई है लकड़ी की। और इसके अलावा लकड़ी के नीचे आप देख सकते हैं पट्टे लगे हुए हैं ताकि अगर अंदर भी घुसे हैं तो कोई प्रॉब्लम ना हो और पिंजरा जो है वो मजबूत बना रहे। तो ये आप पट्टे देख सकते हैं, ये एक इंची मोटे पट्टे होते हैं और ये जो है इसके हिसाब से फर्श पे सेट हो जाते हैं और नीचे की तरफ जो है सपोर्ट भी लगता है। और इसके अलावा जो है वो जाली यूज़ की हुई है जो कि हम पिंजरों में यूज़ करते हैं, जिसका जो साइज़ है वो आधा इंची जो है अंदर की मोटाई होती है जाली की और अलग अलग गेज में बाहर के हिसाब से ये जाली मिलती है। तो दो तरीके की जालियाँ आती है, ये एक मोटी और एक पतली, तो वो आप जो है इसमें लगा सकते हैं। इसके अलावा इसके तीन तरफ जो है वो मैंने फाइबर सीट लगा रखी है, जो हरे वाली फाइबर सीट होती है।
ऐसे में कुछ भाइयों का कहना होगा जो कॉकटेल होते हैं या जो लव बर्ड होते हैं वो फाइबर सीट को कुतर देते हैं।
ऐसे में काफ़ी क्वालिटी की फाइबर सीट आती है, मोटी भी आती है, पतली भी आती है। तो मैंने मोटी वाली लगा रखी है और मैंने इसमें बजीज भी रखे हैं, लव बर्ड भी रखे हैं, कॉकटेल भी रखे हैं। तो आज तक जो है कभी किसी ने जो है फाइबर सीट को नहीं कुतरा। और फिर भी अगर आपको जो है लगता है कि फाइबर सीट को कुतर देंगे तो आप फाइबर सीट के अंदर की तरफ जो है जाली लगवा सकते हैं ताकि बर्ड फाइबर सीट को ना कुतरें। इसके अलावा कील, फेविकोल और जो भूगल होती है, कब्जे होते हैं, स्क्रू होते हैं, वो सभी जो है इसमें यूज़ हुए हैं। और अगर प्राइस की बात करें तो टोटल छः हज़ार रुपये लगे थे। और ये जब मैंने बनवाया था तो उसे दो साल हो गए, उस वक्त मेरे छः हज़ार रुपये लगे थे। हो सकता है आपके थोड़ा सा महंगा भी पड़े। तो ये हो गई मटेरियल की बात। और आप जिस जो है वो कारपेंटर भाई से बनवाते हैं उन्हें आप ये वीडियो बता दें या आप स्क्रीनशॉट ले लें वीडियो से पिंजरे की फ़ोटो के, तो वो जो है वो बना देंगे। तो भाइयों ये है वीडियो और ये है पिंजरा। आपको पिंजरा कैसा लगा और वीडियो कैसा लगा आप छोटा सा कमेंट करके जरूर बताएं। तो अपना ख्याल रखें, अपने बर्ड का ख्याल रखें। तो फिर मिलेंगे एक नए वीडियो नए टॉपिक के साथ।